हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। इस वीडियो में बात करेंगे CS Executive के पेपर नंबर सेवन के बारे में, टैक्स लॉ एंड प्रैक्टिस के बारे में। किस तरीके से आपको चैप्टर वाइज चैप्टर प्रिपरेशन करनी है, कितना प्रैक्टिकल पोर्शन, कितना किस तरीके से प्रोविजन बेस्ड आपको क्वेश्चन आ सकते हैं, पूरी आपको ए टू जेड स्ट्रेटजी बताने वाला हूं इस कंप्लीट वीडियो में। मेरा नाम है बच्चों C S C S Sandeep Arora और आज हम करने जा रहे हैं डिस्कस स्ट्रेटजी किस चीज़ की, income tax, tax law and practice का। पहले हम बात करेंगे 60 मार्क्स जो है आपको कंप्लीट किस तरीके से तैयार करना है। ठीक है बच्चों, तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात करेंगे, जैसे कि आपको पता है यहाँ पर प्रैक्टिकल और यहाँ पर provision based theory based question आपको मिक्स आने वाले हैं 60 मार्क्स में। ठीक है जी, और इसमें से 20% आपको एमसीक्यू आने वाले हैं। ठीक है जी, और बाकी मान लीजिए 60 में से 20% कितना हो गया, 12 नंबर के आपको एमसीक्यू आने वाले हैं और 48 मार्क्स का प्रैक्टिकल आने वाला है। अब प्रैक्टिकल का मतलब यहाँ पर सब्जेक्टिव आने वाला है। ठीक है जी, अब 48 मार्क्स में अभी तक कोई तय नहीं है कितने नंबर के प्रैक्टिकल क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं और कितने थ्योरी क्वेश्चन। अगर मैं आपको पास्ट सिलेबस की बात करूं, जब जब 2008 सिलेबस की अगर मैं बात करूं, इससे पहले क्योंकि आपको पता है लास्ट टेन ईयर से जो टैक्स लॉ है वो एमसीक्यू बेस्ड चल रहा है। ठीक है, तो उस समय एक्चुअली में कुछ हमारे प्रोविज़न बेस्ड क्वेश्चन आते थे, तो मैं उसके अकॉर्डिंगली आईसीएसआई की हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि इस तरीके से आपका पेपर बन सकता है। ठीक है जी, तो सबसे पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जो सबसे आसान और सबसे इजी इजी प्रैक्टिकल चैप्टर हैं, जो इंस्टीट्यूट के फेवरेट भी हमेशा रहते हैं, जिनमें से प्रैक्टिकल आने के चांसेस भी होते हैं, बहुत बढ़िया तरीके से आपको करने हैं। जैसे कि पहले ये चार चैप्टर Residential Status है, इस पर आपको पता है जो हमारे को एक ही पूरे चैप्टर में टॉपिक है, कॉन्सेप्ट्स है, ठीक है, इनकम के ऊपर। ठीक है, तो R O R, R N O R और नॉन रेजिडेंट की इनकम है ना, इफेक्ट ऑफ इनकम किस तरीके से कैलकुलेट करनी है, उसके ऊपर पाँच नंबर का प्रैक्टिकल आने के पूरे पूरे चांस होते हैं। नंबर एक। नंबर दो, house property. House property institute का हमेशा फेवरेट रहा है। ठीक है जी, तो हाउस प्रॉपर्टी का प्रैक्टिकल क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से करके जाइएगा। Number three, set off and carry forward, ये भी हमेशा इंस्टीट्यूट का फेवरेट रहा है। Set off and carry forward बहुत ही आसान आपको चैप्टर है, यहाँ पर भी आपको पाँच नंबर का प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखने को मिल सकता है, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है इस चीज़ की। और चौथे नंबर पे अदर सोर्सेज। अदर सोर्सेज में हमारे पास यहाँ पर दो टॉपिक हैं, एक आपका गिफ्ट, गिफ्ट में से बहुत आने के चांसेस होते हैं, ठीक है जी। दूसरा आपका डिविडेंड का, डिविडेंड आपका प्रोविजन बेस आ सकता है क्योंकि यह प्रैक्टिकल नहीं आएगा। ठीक है जी, तो ये चार चैप्टर बहुत अच्छे तरीके से आपको करने हैं, जो सबसे आसान है। सबसे पहले नंबर पे आप इसको अगर आप कर चुके हो तो रिवाइज सबसे पहले चार इनको करिए, इनमें से आपको Set Off and Carry forward में से थ्योरी भी देखने को मिल सकती है। ठीक है जी, ठीक है जी। अब आते हैं जी कुछ जो थ्योरी बेस्ड दूसरे स्टेप की अगर मैं बात करूं, थ्योरी बेस्ड कुछ चैप्टर होते हैं जो आपको बहुत अच्छे से देखने को मिलते हैं, पेपर में आते हैं काफ़ी क्वेश्चन। ठीक है जी, उसमें से पहला चैप्टर है क्लबिंग। क्लबिंग में से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है एग्जाम में। दूसरा आपका Return of Income, जिसको हम लोग असेसमेंट बोल देते हैं, इसमें आपको एक से दो क्वेश्चन भी जरूर देखने को मिल सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है जी, काफ़ी खास है। उसके बाद TDS, TDS भी यहाँ पर सीधा आपको प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन नहीं आते, पहले भी नहीं आया करते थे, अभी भी उम्मीद कम ही है। ठीक है जी, TDS में आपको सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन सेक्शन पूछा जा सकता है कि हाँ 193, 11, 194C, 194I section, इसके ऊपर प्रोविजन एक्सप्लेन कीजिए, explain the provision of section this, that's it, आपको सीधा ही। उसके बाद डिडक्शन, डिडक्शन में भी ऐसे ही आपको कुछ क्वेश्चन थ्योरी के आ सकते हैं, उसमें ऐसे पूछा जा सकता है। और बेसिक्स, बेसिक्स में से भी, बेसिक्स में आपकी डेफिनेशन, जैसे आपको पता है कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस हैं, है ना, असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर, उसमें से आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है या स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आ सकता है सीधा सीधा। ठीक, उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे ज़बरदस्त most time consuming chapters, that is salary, PGBP और Capital Gain. ठीक है जी, ये आपको बहुत अच्छे तरीके से करने, इसमें आपको बताता हूँ, इसमें ये आपको पता है बहुत टाइम कंज्यूमिंग है। इसमें से भी अगर आपके पास टाइम नहीं है ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है प्रिपरेशन के लिए, तो इसमें से भी आप सेलेक्टिव बेसिस पर चल सकते हो। जैसे कि मान लीजिए Capital Gain है, यहाँ पर एग्जाम्पशंस बहुत अच्छे तरीके से करिएगा, एग्जाम्पशंस को किसी तरीके से भी लाइटली मत लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन भी आ जाता है। ठीक है, उसके बाद Capital Gain में जो स्पेशल केसेस होते हैं, है ना, conversion of capital asset into stock in trade, insurance claim वाला हो गया, ठीक है, मतलब जो लमसम स्लम्प सेल वाला हो गया, तो कुछ मतलब सेक्शंस, इंपॉर्टेंट सेक्शन जो है, जो स्पेशल केसेस जिसको हम लोग बोलते हैं, वो स्पेशल केसेस जरूर बहुत अच्छे से करके जाइएगा, उनमें से क्वेश्चन आ जाता है। ठीक है, उसके बाद आपका जो Capital Gain के कुछ क्वेश्चंस हैं, ठीक है, प्रैक्टिकल जरूर करके जाइएगा। ठीक है, उसके बाद सैलरी, सैलरी में जो बहुत सारे सात आठ फेवरेट इंस्टीट्यूट के अगर मैं बोलूँ, टॉपिक बोलूँ, जिसमें से आपका हो गया अलाउंसेस की बात करें, अलाउंसेस में आप एच आर ए ले लीजिए, ठीक है, children education allowance, hostel education allowance, है ना, एंटरटेनमेंट अलाउंस, अलाउंसेस में सबसे ज़्यादा ये उसके बाद परक्विजिट्स में आप ले लीजिए आरएफए हो गया, आपका मेडिकल अलाउंस, मेडिकल फैसिलिटी हो गई, है ना, आपकी अपना move use of movable assets हो गया, ट्रांसफर ऑफ मूवेबल एसेट्स हो गया, ठीक है, उसके बाद आपका इंटरेस्ट हो गया। ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो इंस्टीट्यूट के हमेशा फेवरेट बनते हैं, जिन्हें प्रैक्टिकल आने के चांसेस सेपरेटली भी बन जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाइए PGBP। PGBP में तो जो स्पेशल सेक्शन है, स्पेशल सेक्शन वाली सीरीज कौन सी, 44 वाली, 44 double A, A B, A D, A D A, A E, है ना, ये सेक्शन बहुत ज़बरदस्त तरीके से करिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट का हमें all time favourite that is section 32 depreciation, ठीक है। ये जो सेक्शन है बहुत अच्छे तरीके से रट के जाइएगा, इनमें सेक्शन नंबर भी याद करके जाओगे तो बहुत अच्छा होगा, मार्क्स बहुत अच्छे आने के पूरे पूरे आपके चांसेस बनते हैं, ठीक है बच्चों। तो इसके बाद मैं आपके साथ और इसी तरीके की डिस्कशंस करता रहूँगा टैक्स लॉ के ऊपर, ठीक है। आज का वीडियो सिर्फ इनकम टैक्स के ऊपर था, और अगर आपको पसंद लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, है ना, और वीडियो को लाइक और चैनल को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you.